नमस्कार दोस्तों, welcome to StudyIQ. So India और डेनमार्क ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि दोनों देश फॉर्म करेंगे एक ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप। ये पहली बार है जब इंडिया एक नॉर्डिक देश के साथ इस टाइप की डीप पार्टनरशिप फॉर्म कर रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे ट्वीट है by Anurag Srivastava, official spokesman of the Ministry of External Affairs. Green is the way to go in a historic decision. PM Modi and Danish PM elevate, मतलब कि अब उठाया जा रहा है इंडिया और डेनमार्क के रिलेशन को from a normal relation to green strategic partnership, paving way to collaborate for green solutions to developmental challenges. Now इसका मतलब क्या है, ग्रीन पार्टनरशिप में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, डिस्कस करेंगे, काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, Google Play Store पे जाओ, डाउनलोड करो यहाँ पर स्टडी आई क्यू एजुकेशन ऐप और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं हमारा flagship यूपीएससी कोर्स। इसके अलावा मेरा साइंस एंड टेक कोर्स भी यहाँ पे अवेलेबल है। मैंने बहुत से टॉपिक्स कवर किए हैं यहाँ पर that are very important for UPSC perspective, और रेगुलरली यहाँ पे आपको साइंस एंड टेक रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं उसकी वीडियो भी आपको मिलती रहेगी for UPSC point of view. So purchase the science and tech course today. सबसे पहली बात अगर हम बात करें डेनमार्क की, डेनमार्क को अगर हम देखें तो यहाँ पे आप नोटिस करेंगे ये एक यूरोपियन कंट्री है, ये बहुत करीब है नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड के, और इसको हम कहते हैं एक नॉर्डिक देश। आबादी है इस देश की ऑलमोस्ट 60 लाख और कैपिटल है डेनमार्क का कोपनहेगन। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है डेनमार्क के बारे में, ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ on a bigger map. So यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है इंडिया, और अगर हम यहाँ पे जाएं नॉर्थ को तो यहाँ पे आपको दिखेगा this right here is Denmark, ठीक है, ये यहाँ पे है डेनमार्क। और डेनमार्क देखो ये तो है, इसके अलावा जो आप नॉर्थ में एक और बहुत बड़ा टापू आप देखोगे ये है ग्रीनलैंड, ये भी डेनमार्क का पार्ट है, ठीक है। ये एक ऑटोनॉमस रीजन है within the kingdom of Denmark. Greenland दुनिया का सबसे बड़ा टापू है, तो इसलिए इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। Make sure to remember that it comes under the kingdom of Denmark. Now अगर हम बात करें रिलेशंस की बिटवीन इंडिया एंड डेनमार्क, तो दोनों कंट्रीज के रिलेशंस मैं कहूँगा काफ़ी अच्छे हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये रिसेंट फोटो है from the India Nordic summit. ये हुआ था स्टॉकहोम जो राजधानी है स्वीडन की, यहाँ पर 2018 में। यहाँ पर वेरियस कंट्रीज जैसे कि Iceland, Norway, Sweden, Denmark, Finland, इन सब कंट्रीज के जो पीएम हैं इन्होंने यहाँ पर बातचीत करी with the Indian prime minister. और इस 2018 के समिट के बाद 2019 में जो उस वक्त के डैनिश पीएम थे पीएम लार्स, ये इंडिया में आए थे for the vibrant Gujarat summit, जहां पर डेनमार्क एक पार्टनर कंट्री के रूप में पार्टिसिपेट कर रहा था। और अगर हम बात करें बायलैटरल ट्रेड की, तो दोनों कंट्रीज का जो ट्रेड है इट इज रफली 1.3 बिलियन डॉलर्स। अब हो सकता है कि बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन कुछ हद तक ये ट्रेड कम हो चुका हो, मगर फ्रॉम द 2019 डेटा आप अगर देखो तो 1.3 बिलियन डॉलर्स का ट्रेड है बिटवीन इंडिया एंड डेनमार्क। इस ट्रेड में जो ट्रेड सरप्लस है रफली 150 मिलियन डॉलर्स का, ये फेवर करता है इंडिया को। और इंडिया प्राइमरली एक्सपोर्ट करता है डेनमार्क को textile, fabrics, handbags, organic chemicals, general industry machinery, equipment, iron, steel. तो ट्रेड दोनों कंट्रीज के बीच में अभी आप कह सकते हैं काफ़ी मॉडरेट है, इसमें एक्सपेंशन की काफ़ी क्षमता है। सो 2018 की मीटिंग हुई 2019 में और अब 2020 में एक India और डेनमार्क का वन टू वन समिट हुआ है, वर्चुअल समिट। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इसकी फोटो है। इस तरीके से डेनिश पीएम और इंडियन पीएम ने बातचीत करी है अबाउट India डेनमार्क रिलेशंस। पहले तो बात की गई है इंडो पैसिफिक की। डेनमार्क एक बहुत ही बड़ा सपोर्टर है of the Indo Pacific initiative. Denmark अपने आप में एक नेटो कंट्री है और अमेरिका का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एलाई है, तो बाय डिफॉल्ट ये इंडो पैसिफिक जो इनिशिएटिव है इसको भी सपोर्ट करते हैं। उस, उसके अलावा यहाँ पे बात की गई कि किस तरीके से हम India और यूरोपियन यूनियन के जो टाइज हैं ये इंप्रूव कर सकते हैं। यूएन रिफॉर्म्स की यहाँ पे बात की गई। डेनमार्क देखिए India को सपोर्ट करता है for a permanent seat at the United Nations Security Council. Actually ना सिर्फ डेनमार्क, बाकी आप अगर देश देखो नॉर्डिक देश, स्वीडन, आइसलैंड, नॉर्वे, फिनलैंड, ये सब कंट्रीज ओपनली कह चुकी हैं कि हम चाहते हैं कि India को भी एक सीट मिले at the UN Security Council. तो जो यहाँ पर वर्चुअल मीटिंग हुई है, यहाँ पर डेनमार्क ने अपना जो सपोर्ट है ये रीइटरेट किया है। और फिर यहाँ पे बात की गई है पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट की और किस तरीके से कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 में कोलैबोरेशन होनी चाहिए between India and Denmark to fight climate change. और देखो क्लाइमेट चेंज के इशू को लेकर ही डेनमार्क और India ने अनाउंस की है ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप। India की जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है ये वेरियस कंट्रीज के साथ है, लाइक रशिया, यूएस, मगर डिफरेंट टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप है। एक जगह आपको मिलेगी ग्लोबल स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, एक जगह है स्पेशल प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, मगर यहाँ पे प्राइमरली हम फोकस करेंगे on green aspect of a strategic partnership. किस तरीके से हम काम कर सकते हैं towards bringing down carbon emissions, हम ग्रीन टेक्नोलॉजी को कैसे यूज कर सकते हैं for the development of India, क्योंकि आने वाले टाइम में India एक बहुत ही बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब बनेगा। तो ऐसे टाइम में कोशिश ये की जाएगी कि India की तरफ से जो कार्बन एमिशंस हैं ये काफ़ी कम जनरेट हो। इसके लिए डेनमार्क एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्टनर है, क्योंकि डेनमार्क ने पिछले कुछ सालों में बहुत काम किया है ऑन देयर ग्रीन इकोनॉमी। यहाँ पे आप देखेंगे ये 2019 का आर्टिकल है from Bloomberg, a green economy grows in Denmark, Denmark second biggest city is home to world's biggest wind turbine maker. जी हाँ, दुनिया में सबसे बड़ा जो विंड टर्बाइन मेकर है जिसको हम यूज करते हैं टू प्रोड्यूस विंड एनर्जी, ये आपको मिलेगा इन डेनमार्क। और डेनमार्क इस एस्पेक्ट को लेकर एक वर्ल्ड लीडर है, रिसाइकलिंग को लेकर ये एक वर्ल्ड लीडर है। डेनमार्क, स्वीडन, फिनलैंड, इन सब कंट्रीज ने ओवर द ईयर्स रिसाइकलिंग पे इतना काम किया है कि आज के समय ये दूसरे कंट्रीज से जो गार्बेज है, जो कचरा है, ये इंपोर्ट करते हैं और रिसाइकल करते हैं अपने देश में। और रिसेंटली डेनमार्क की सरकार ने एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट रिलीज किया है, green growth in Denmark towards 2050। तो आने वाले 30 साल तक किस तरीके से ये ग्रीन इकोनॉमी पर फोकस करेंगे, इसमें उन्होंने बात करी है इस डॉक्यूमेंट में। तो डेनमार्क हेल्प कर सकता है India की टू जनरेट ग्रीन इकोनॉमी। अगर मान लीजिए कल को हम चाहते हैं कि हम विंड टर्बाइन इंस्टॉल करें हमारे कोस्टल एरिया में, गुजरात के आसपास या फिर, अ, सदर्न India में, तो वहाँ पर जो कंपनीज हैं मोस्ट प्रॉब्ली होंगी डेनिश कंपनीज, मतलब कि डेनमार्क की कंपनीज। और डेनमार्क को काफ़ी एक्सपीरियंस भी है कि किस तरीके से वेरियस सेक्टर्स में, चाहे वो कोल का सेक्टर हो, चाहे वो वाटर मैनेजमेंट हो, इसके अलावा सॉइल मैनेजमेंट, उसमें हम कैसे सस्टेनेबल तरीके से ग्रोथ कर सकते हैं।
without hurting the environment. Denmark काफ़ी हेल्प करेगा India को ये इंश्योर करने में कि ठीक है, एक टाइम पे हम एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बनेंगे, हमारे देश में एपीआई बनेगा, हम लोग अपनी जो डिफेंस इंडस्ट्री है इसको स्ट्रॉन्ग करेंगे, बहुत कुछ हम मैन्युफैक्चर करेंगे इन India, मगर हमको इंश्योर करना होगा it is done through a green economy. और इससे पहले आप अगर देखो तो डेनमार्क India की काफ़ी हेल्प कर चुका है regarding water management, primarily in the area of water supply, water distribution, waste management treatment, sewage system, reuse of treated water. तो ये जो टॉपिक्स है दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, और specially for a country like India जहाँ पे मान के चल रहे हैं कि in the future water scarcity होगी, पानी की कमी होगी, तो ऐसे टाइम में अगर हम सीख पाएँ कि वाटर को रीयूज कैसे करना है, so that will help us a lot. अब इस सब में डेनमार्क को फ़ायदा क्या है? डेनमार्क की जो प्राइवेट कंपनीज हैं इनको बिजनेस मिलेगा। यहाँ पे बहुत सारी कंपनीज हैं जो काम करती है towards water management, wind energy, solar power, तो इनको एक बहुत ही बड़ी मार्केट मिलेगी इन India, और India इनका एक्सपीरियंस यूज कर सकता है to make sure that we work towards a green economy. So अभी के लिए यह है एंड इस वीडियो का। Thanks for listening and as always God bless you all.